सो हेलो एवरीवन, तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम लोग क्लास नाइन्थ की history chapter 1 The French Revolution को कंटिन्यू किए हुए हैं, जिसमें हमने लास्ट वीडियो में इसकी थर्ड पार्ट ली थी, जिसमें हमने देखा था कि फ्रांस कैसे मोनार्कियल रूल ख़त्म करके रिपब्लिक नेशन बन गया। ठीक है, तो अब हम लोग देखते हैं कि वुमेन की क्या पार्टिसिपेशन थी। जिन लोगों ने वीडियो नहीं देखा पिछला वाला, वो नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट से जाकर वीडियो देख सकते हैं। और जो मेरे बारे में नहीं जानते उनको मैं बता देना चाहता हूँ, मेरा नाम, अ, नवीउल्लाह है और इस चैनल पर मैं आपको क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की एसएसटी पढ़ाता हूँ। ठीक है, तो अभी कुछ-कुछ क्लासेस की वीडियोस अपलोड हो चुकी है एसएसटी की, और बाकी कुछ क्लासेस की अभी नहीं हो पाई है, तो जल्द ही वीडियोस अपलोड हो जाएंगी। क्लास टेंथ की history की कंप्लीट वीडियो अपलोड हो चुकी है, ठीक है, और क्लास नाइन्थ की history अभी चल रही है हमारी, क्लास टेंथ की ज्योग्राफी भी चल रही है इसी के पैरेलल। ठीक है, तो जिन लोगों ने अभी तक नहीं देखा या फिर जिनको देखने का मन है वो नीचे चैनल के डिस्क्रिप्शन में जाकर, अ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर वहाँ से आप देख सकते हैं क्लास टेंथ की history भी और क्लास टेंथ की ज्योग्राफी भी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमारा आज का टॉपिक होने वाला है did women have a revolution. क्या रिवॉल्यूशन में वुमेन का कोई पार्ट था? जो हमारा फ्रेंच रिवॉल्यूशन हुआ, क्या उसमें वुमेन्स का कोई पार्ट था? ये हम लोग आज देखेंगे। ठीक है, तो from the very beginning women were active participants in the events which brought about so many important changes in the French society. तो वुमेन का भी रिवॉल्यूशन में कई इंपॉर्टेंट रोल रहा, वुमेन काफ़ी ज़्यादा पार्टिसिपेट की। ये जितना भी इवेंट्स हो रहा था फ्रेंच सोसाइटी में रिवॉल्यूशन के टाइम, उन सभी में वुमेंस ने भी काफ़ी ज़्यादा पार्ट लिया, पार्टिसिपेट किया। They hoped that their involvement would pressurise the revolutionary government to introduce measures to improve their lives. उनका ये मानना था कि अगर हम इन सब एक्टिविटीज़ में, इन सब पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करेंगे तो उससे जो, अ, रिवॉल्यूशनरी गवर्नमेंट थी उस टाइम, यानी कि जैकोबिन गवर्नमेंट जो थी, उस पर प्रेशर बनेगा और वो हमारे लिए कुछ बेटर करेंगे। ठीक है, most women of the third estate had to work for a living. जैसे कि मैंने आपको पिछले टॉपिक में बताया था कि जब मेंस लोग लड़ने जाते थे तो विमेंस लोग जो होती थी वो अपना घर भी चलाती थी और अपने बच्चों का देखभाल भी करती थी। तो बहुत सारी जो थर्ड स्टेट की वुमेन थी वो अपना घर चलाने के लिए, अपनी ज़िंदगी चलाने के लिए काम भी करती थी। क्या-क्या काम करती थी वो? धोबिन का काम करती थी, फ्लावर्स बेचती थी, फ्रूट्स बेचती थी, वेजिटेबल्स बेचती थी, ठीक है, या फिर किसी के घर में काम करती थी, डोमेस्टिक सर्वेंट हुआ करती थी। Most women did not have access to education और जॉब ट्रेनिंग। और क्या था ना कि बहुत सारी जो वुमेन्स थी, औरतें थी, उनको ना तो एजुकेशन की परमिशन थी और ना ही कोई किसी तरीके के जॉब ट्रेनिंग की परमिशन थी।
सिर्फ जो वेल्दियर मेंबर्स थे सोसाइटी के, थर्ड स्टेट के, उन्हीं की जो बेटी हुआ करती थी या फिर नोबल्स के या फिर थर्ड स्टेट के रिच मेंबर के जो बेटी हुआ करती थी, उन्हीं को ही सिर्फ परमिशन होता था कॉन्वेंट में पढ़ने का, सॉरी कॉन्वेंट में पढ़ने का। और उसके बाद जब उनकी पढ़ाई कंप्लीट हो जाती थी तो उनका मैरिज फिक्स कर दिया जाता था, ठीक है। Working women had also to care for their families. और ऐसा नहीं कि जो वर्किंग वुमेन है उनको अपने घर नहीं चलाना रहता था, उनको अपना घर भी देखना रहता था, ठीक है। अपने घर में उनको खाना भी बनाना रहता था, उनको पानी लाना भी रहता था, और कई बार लंबी लंबी लाइन में ब्रेड खरीदने के लिए भी लगना पड़ता था शॉप के बाहर। और वुमेंस की जो वेजेस थी, जो सैलरी थी, वो मेंस से काफ़ी कम हुआ करती थी। अपने पॉलिटिकल अपने एजेंडा को सामने रखने के लिए, अपनी पॉलिटिकल बातें मनवाने के लिए गवर्नमेंट से वुमेन ने अपना पॉलिटिकल क्लब्स बनाना शुरू कर दिया और न्यूज़पेपर अपना बांटना शुरू कर दिया, ठीक है। अपना न्यूज़पेपर उन्होंने बनाया, अपना पॉलिटिकल क्लब बनाया ताकि वो लोग अपनी बातें गवर्नमेंट के सामने रख सके। About sixty women's clubs came up in different French cities. लगभग सिक्सटी वुमेन क्लब बनी फ्रेंच सोसाइटीज़ में, जिसमें से जो दो मोस्ट फेमस पॉलिटिकल क्लब था वो था एक द सोसाइटी ऑफ रिवॉल्यूशनरी और दूसरा द रिपब्लिकन वुमन, ठीक है। ये दो पॉलिटिकल क्लब काफ़ी ज़्यादा फेमस था। One of their main demand was that women enjoy the same political right as men. उनका जो मेन डिमांड था वो ये था कि जो, जो भी पॉलिटिकल राइट्स मेन को मिलते हैं वही पॉलिटिकल राइट्स हमें भी मिलने चाहिए। लेकिन जो कॉन्स्टिट्यूशन बना था 1791 का, उसमें जो वोट का राइट दिया गया था, जो वोट का पॉलिटिकल जो राइट दिया गया था वो सिर्फ मेन को दिया गया था। इस बात से वुमेन काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हो गई थी, वुमेंस को पैसिव सिटीजन्स बना दिया गया था। तो इसलिए उनका जो वुमेंस लोग का जो डिमांड था वो था कि उनको भी वोट करने का राइट मिले, असेंबली में इलेक्ट होने का राइट मिले और पॉलिटिकल ऑफिस यानी कि गवर्नमेंट में जॉब मिले, ठीक है। ओनली then they felt, अगर ऐसा होता है, उनको ऐसा लगता था कि अगर ऐसा हो कि हमें वोट करने की राइट मिले, असेंबली में हमें सीट मिले और हमें गवर्नमेंट में जॉब मिले, अगर ऐसा होगा तभी गवर्नमेंट तक हमारी बात पहुंचेगी, ठीक है। ऐसा उन लोगों का मानना था वुमेन्स लोग का। इन द अर्ली ईयर्स, पहले के सालों में revolutionary government did introduces laws that helped improve the lives of women. Revolutionary government जो थी, जैकोबिन गवर्नमेंट, उसने काफ़ी लॉज लाए जिससे वुमेन्स की लाइफ को बेटर किया जा सके। उन्होंने स्कूल खुलवाने के साथ साथ स्कूल जाना भी कंपलसरी कर दिया सभी गर्ल्स के लिए, ठीक है। और ये भी कर दिया, ये भी फैसिलिटी दे दी कि कोई भी फादर किसी भी डाउटर का फादर मतलब कोई भी किसी भी लड़की को ज़बरदस्ती मैरिज करने के लिए नहीं फोर्स कर सकता है, ठीक है। मैरिज करने के लिए कोई भी इंसान किसी लड़की को फोर्स नहीं कर सकता है। मैरिज को को, कोर्ट मैरिज कर दिया गया, ठीक है, मैरिज को कोर्ट मैरिज कर दिया गया और डाइवोर्स को लीगल कर दिया गया। पहले क्या था कि मेन को जब भी मन करता था फीमे वुमेन को डाइवोर्स दे देते थे, ठीक है। तो अब क्या किया गया, वुमेन के लिए भी ये परमिशन दिया गया, ये लॉ निकाला गया कि अब वुमेन भी डाइवोर्स ले सकती हैं, ठीक है। तो डाइवोर्स को लीगल कर दिया गया, मैरिज को कोर्ट मैरिज कर दिया गया, वुमेन को जॉब ट्रेनिंग दी जाने लगी ताकि वो अपना स्मॉल बिजनेस चला सके, आर्टिस्ट बन सके, ठीक है। ये सब लॉज लाए रिवॉल्यूशनरी गवर्नमेंट ने जिससे वुमेंस का वेलबींग हो सके। Women's struggle for equal political rights however continued, लेकिन फिर भी इक्वल पॉलिटिकल राइट्स की जो स्ट्रगल थी वो कंटिन्यू रही। क्यों? क्योंकि रिवॉल्यूशनरी गवर्नमेंट ने इन्हें पैसिव सिटीज़न बना रखा था। फैसिलिटी सारी दी, लॉज वगैरह बनाया, लेकिन इन्हें पैसिव सिटीज़न ही रखा। During the reign of terror the new government issued laws ordering closure of women's clubs and banning their political activities. और जैकोबिन गवर्नमेंट के टाइम पर, यानी कि रिवॉल्यूशनरी गवर्नमेंट के टाइम पर, जो भी इनको पॉलिटिकल क्लब बनाने की या फिर पॉलिटिकल एक्टिविटी करने की परमिशन मिली हुई थी, रेन ऑफ टेरर के टाइम पर ये सारी परमिशन ख़त्म हो गई थी, ठीक है, सारी परमिशन ख़त्म हो गई। Many prominent women were arrested and a new and a number of them executed. बहुत सारी वुमेन को अरेस्ट कर लिया गया और उनको फिर फांसी भी दे दी गई। Women's movements for voting right and equal wages continued throughout the through the next two hundred years in many countries of the world. तो लगभग 200 साल तक वुमेंस ने स्ट्रगल किया अपने राइट्स पाने के लिए। The fight for the vote was carried out through an international suffrage movement. और इस जो वोट का जो राइट पाने के लिए जो मूवमेंट चला तो इंटरनेशनल मूवमेंट भी चला लेट नाइनटीन्थ और अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी में, ठीक है। वुमेंस को राइट दिलाने के लिए इंटरनेशनल सफरेज मूवमेंट भी चला। Like the example of the political activities of French women during the revolutionary year was kept alive as an inspiring memory. और जितनी भी पॉलिटिकल एक्टिविटी वुमेन्स करती थी फ्रेंच रिवॉल्यूशन फ्रेंच सोसाइटी में, जितनी भी वुमेन पॉलिटिकल एक्टिविटी करती थी अपने राइट्स को पाने के लिए, उसको एज ए इंस्पिरेशन उसको रखा गया, उस सारे रिवॉल्यूशन को, ठीक है, एक याद के तौर पर सहेज कर रखा गया। और फाइनली 1946 में फ्रांस में वुमेंस को भी एक्टिव सिटीजन्स का स्टेटस दे दिया गया, इनको भी वोट करने का राइट दे दिया गया। तो ये था हमारा स्टोरी कि क्या रिवॉल्यूशन में वुमेन का पार्ट था या नहीं था? तो हाँ, उनका पार्ट था रिवॉल्यूशन में, वो भी अपना पॉलिटिकल क्लब बनाई थी ताकि उन्हें राइट मिल सके, लेकिन उन्हें राइट नहीं मिला, फैसिलिटीज़ मिली लेकिन राइट नहीं मिला। और रेन ऑफ टेरर के टाइम पर उनको अरेस्ट कर लिया गया, उनको फांसी दे दिया गया और फाइनली 1946 में उनको राइट मिल गया। ठीक है, तो ये स्टोरी थी पूरी। अब नेक्स्ट जो वीडियो आएगी उसमें हम लोग देखेंगे कि स्लेवरी का जो गुलामी चलती थी उसका एबोलिशन कैसे हुआ, उसका खात्मा कैसे हुआ। ठीक है, तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।